आपको पता है, पूरी दुनिया में Japan ही एक ऐसा देश है जहां ज्यादातर चीज उल्टी होती है। जहां पूरी दुनिया में 2024 चल रही है, वहीं Japan 2050 में जी रहा है। पूरी दुनिया में ट्रेन सीधी चलती है, वहीं Japan में ट्रेनों को भी उल्टा चलाया जाता है। Japan में ट्रेनों के लिए हैंगिंग ट्रैक्स बनाए गए हैं, जिसे यहाँ पर ट्रेन लटक कर चलती है। वहीं जहां हर देश में ट्रैफिक लाइट लाल, हरे, पीले रंग की होती है, वहीं Japan में साल उन्नीस सौ तिहत्तर से हरी लाइट की जगह नीले रंग की लाइट का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, सभी देशों में नॉर्मल टॉयलेट पूरी तरह से बंद होते हैं, लेकिन Japan में शीशे से बने हुए चमचमाते खुले टॉयलेट होते हैं और ज्यादा से ज्यादा लोग इस टॉयलेट का इस्तेमाल करते हैं। इस टॉयलेट का दरवाजा लॉक करने पर इनमें अपने आप ही दिखना बंद हो जाता है। और तो और Japan में लोग पालतू कुत्तों की जगह रोबोटिक डॉग पालन ज्यादा पसंद करते हैं। क्या आप जानते हैं भारत में एक नॉर्मल कार की लंबाई चौदह फीट होती है, वहीं दुबई में ऐसी गाड़ियां होती हैं जो एक नॉर्मल कार से तीन से चार गुना लंबी होती है। और दुबई के एक शेख के पास एक ऐसी गाड़ी है जिसकी लंबाई छियालीस फीट और ऊंचाई बीस फुट से भी ज्यादा है, लेकिन दुनिया की सबसे लंबी कार इससे भी लंबी है। इस कार का नाम है the American dream. आपको बता दें कि ये कार इतनी लंबी है कि इसमें छब्बीस टायर लगे हुए हैं। और तो और कार में एक से बढ़कर एक सुविधा मौजूद है। ऐसा बताया जाता है कि इस कार की लंबाई तेईस मीटर है। इस कार को साल उन्नीस सौ छियासी में बनाया गया था। बताया जाता है कि कार के अंदर एक छोटा सा स्विमिंग पूल भी बनाया गया है। क्या आप जानते हैं हेलीपैड पर हमेशा एच ही क्यों लिखा होता है? कई लोगों का ऐसा भी मानना है कि इस जगह को हेलीकॉप्टर के लिए बनाया जाता है, इसलिए इसके पहले अक्षर से लिखा जाता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसके पीछे कई कारण है, चलिए जानते हैं। बता दें कि एक हेलीकॉप्टर को हेलीपैड पर लैंड करवाना काफी मुश्किल काम होता है और हेलीकॉप्टर के लैंडिंग के लिए एक ऐसी जगह चुननी पड़ती है जो बिल्कुल साफ हो, क्योंकि जब हेलीकॉप्टर नीचे उतरता है तब इसके घूमते हुए तेज पंख हर चीज को अपनी अंदर खींच लेते हैं। ऐसे में हेलीकॉप्टर का क्रैश होने का भी खतरा बढ़ता है। इसीलिए जमीन या किसी बिल्डिंग के ऊपर कंक्रीट डालकर ठोस जगह बनाई जाती है और इसके ऊपर बड़े अक्षर में एच लिखा जाता है। ऐसा कहा जाता है कि एच पायलट को बताता है कि हेलीकॉप्टर का मुंह किस तरफ रखना है और इसकी पूंछ किस तरफ रखनी है। ये एक ऐसी मछली है जिसको आप पानी से बाहर निकालकर गुदगुदी करते हो तो ये हंसने लगती है। बता दें कि इसको बाहर से देखने पर ऐसा लगता है कि ये मछली हंस रही है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो आखिर ऐसा क्यों करती है, चलो जानते हैं। बता दें कि इस मछली को स्टिंगरे मछली कहा जाता है, जो सिर्फ पानी में ही जिंदा रह सकती है। ये मछली पानी के बाहर ज्यादा देर तक जिंदा नहीं रह सकती, इसीलिए जब इसको पानी से बाहर निकालकर गुदगुदी करते हो तब इसे ऐसा ही लगता है जैसे कोई इंसान को पानी में डालकर गुदगुदी करें, यानी कि पानी के बाहर इस मछली का दम घुटता है। इसीलिए ये मछली ऐसा रिएक्शन देती है। और तो और एक ऐसी मछली है जिसको पानी से बाहर निकलते ही ये गुब्बारे की तरह फूल जाती है। इस मछली को पफर फिश कहा जाता है। इस मछली को जब पानी से बाहर निकाला जाता है तब ये हवा को अपने अंदर खींचने लगती है, इसलिए फूलने लगती है। आप कौन से राज्य से एक वीडियो देख रहे हो वो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए। आप सभी का दिल से धन्यवाद।